आज बड़े सौभाग्य की बात है, सकरी मंदिर पर सदगुरुदेव जी पधारे हुए हैं। अभी वंदना के रूप में यहाँ पर प्रोग्राम आगे के लिए बढ़ाते हैं। बोलिए श्री सदगुरुदेव की जय।
जय।
बंदऊं चरण सरोज जिन यह बीजक निर्मयो
PARAKH
दिखायो खोज ते गुरु सम दूजा
नहीं
निर्णय दीन कृपाल PARAKH प्रकाशी स्थिर पद पर खायो सब जाल महादुखित जीव जान के दया क्षमा संतोष धीरज शील विचार
गुण एक
अनेक को धोख पर खायो निज PARAKH ते अशरण शरण उदार सुख साहेब सुख रूप कहूँ टीका विस्तार तब
जो PARAKH ते कृपा निधि।
बंदौ संत समाज जे निर्णय गुरु PARAKH दृढ़ मम हृदय विराज सदा सुखी दया निधि।
के
अजर अखंड रूपी परम प्रकाशी देखो सूर्य से उजासी लेखो अति सुआयो है। ब्रह्म जगत ब्रह्म मेट झाई संद काल नास संशय सब चूर कर धूर से उड़ायो है। वेद हूँ प्रमाण और वाणी न के मत जेते और सिद्धांत सो तो सर्वले दिखायो है। सर्व को जाने सो तो सर्व से न्यारो रहे। सर्व को जाने सो तो सर्व से न्यारो सोई गुरु रूप निज PARAKH लखायो है।
रहे।
वारू तन मन धन सबे पद पर खावन हार। युग अनंत जो पचि मरे बिन गुरु नहीं निस्तार। वंदनीय गुरु PARAKH
को बार बार कर जोर।
दया करन संशय हरन संत रूप प्रभु तोर। बंदी छोर कृपाल प्रभु विघ्न विनाशक नाम। अशरण शरण बंदो चरण सब विधि मंगल धाम। बंदो सन्मुख पारखी शीस भेंट धरूं हाथ। वचन उचारूं बंदगी सत्य प्रेम के साथ। साहेब बंदगी साहेब बंदगी साहेब बंदगी। बोलिए श्री सदगुरुदेव की जय। सदगुरु श्री KABIR साहेब की जय। संत सम्राट बंदी छोर सदगुरु श्री KABIR साहेब की जय। बोलिए वर्तमान आचार्य गुरुदेव की जय। संत समाज की जय। साहेब बंदी साहेब।
नहीं नहीं, आप ही बोलो ना, क्या बोलना हम्म?
क्या बोला हमको, क्या हमारे क्या बोलना, क्या करना है आप?
बोलिए श्री सदगुरु देव की जय।
हाँ, हाँ। परम पूज्य संत समाज, उपस्थित सज्जन बंधुओं, यह कार्यक्रम बड़े मुश्किल से मिला है और आज सकरी में इस कार्यक्रम को लिए गया है। सज्जनों, हम शुद्ध चैतन्य ज्ञानम स्वरूपम अजरहम अमरहम अखंडम अनुपम। सज्जनों, यह कार्यक्रम की रूपरेखा जो बनी है, श्री महान साहेब जी आचार्य बुरहानपुर से आए हुए हैं और उनके साथ में हमारे अध्यक्ष साहेब भूपेन जी, वो प्रत्यक्ष उनके साथ में आए हैं और इस कार्यक्रम को निभाने के लिए उनका ही एक विशेषता ही है। तो सज्जनों, इस कार्यक्रम को शुरुआत करने के लिए मैं संत श्री भूपेश साहब जी से मैं वंदना करता हूँ और वो अपने विचार को रखे, उसके बाद में श्री हमारे आचार्य जी महान साहब जी आएंगे और उन्हों को ये सौंप देंगे। तो अब मैं इस कार्यक्रम को निभाने के लिए प्रथम में भूपेश साहब जी से विनती करके ये मोबाइल उन्हें दे रहा हूँ। बोलिए श्री सदगुरु देव की जय।
बोलिए गुरु जी बोले आए ना गुरु जी। बोलिए श्री सदगुरुदेव की जय। विश्व वंदनीय संत सम्राट बंदी छोर सदगुरु श्री KABIR साहब जी, मेरे हृदय मंदिर के आराध्य param pujya gurudev जी, पूजा के योग्य सभी संत समाज, मैं चरण कमलों में सिर झुका के तेरे बार बंदी करता हूँ। बोलिए श्री सदगुरुदेव की जय। सदगुरु श्री KABIR साहब जी कहते हैं, ई जग जरते देखिया अपनी अपनी आग, ऐसा कोई ना मिला जासुर ये लाग।
सदगुरुदेव का कहना है कि ये जग जरते देखिया, ये सारा संसार जल रहा है। काम में, क्रोध में, लोभ में, मोह में, आशा, तृष्णा, छल, छिद्र, कपट, ये आग लगी हुई है। विषयों की आग लगी हुई है, कल्पना की आग लगी हुई है। इस अग्नि में सारा संसार जल रहा है। भरम भूल की आग। एक विशाल भरम प्रकट हुआ मनुष्य के हृदय से। हृदय से उठे हुए भरम पर बड़े बड़े ऋषि मुनि तपधारियों ने और कलम चलाई। बिना सोचे, बिना समझे, बिना निरखे, बिना परखे ऐसी ऐसी बात लिखी। आज वर्तमान में बड़े बड़े ज्ञानी उस पर विचार शोध नहीं कर पाए, उन्हीं कहानियों को सही मानते रहे। बच्चों जैसी बातें। बच्चा जब मां की गोद में होता है और चंद्र को देख करके विचलता है, कहता है मां मैं इस चंद्र को पकड़ूंगा, चंद्रमा को, तो उसकी मां उस बच्चे का मुख फेर देती है और ऊपर हाथ करके उसकी जेब में रख देती है और कहती है कि बेटा वो चंद्रमा तेरी जेब में रख दिया। बच्चा बहुत खुश हो जाता है, मेरी मां ने चंद्रमा मेरी जेब में रख दिया। क्या चंद्रमा उसकी जेब में आ सकता है? कभी नहीं आ सकता। ऐसी एक अजूब कहानी जो सूर्य पृथ्वी से तेरह लाख गुना बड़ा है। पृथ्वी एक कोने के समान नहीं सूर्य के। और कह दिया कि बाल समय पे हनुमान जी ने और सूर्य अपने गाल में रख लिया। इस विश्वास में बड़े-बड़े ज्ञानी लोग लगे हुए हैं और कहते हैं कि हाँ बात बिल्कुल सही है, हनुमान ने और सूर्य को गाल में रख लिया।
एक छोटी सी कांच की गोली को यदि कोई गर्म कर दे उसको मुख में नहीं रख सकता है। तो इतना विशाल सूर्य और पृथ्वी पर रहने वाला बच्चा अपने मुख में कैसे रख सकता है? <coughs> लेकिन इस भ्रम में सारा संसार डूबा हुआ है और हंसी उड़ाई है किनकी? हनुमान की, भक्त की हंसी उड़ाई है। मुख बंदर कर दियो के पीछे पूंछ लगाई है। हनुमान एक भक्त थे, सच्चे मनुष्य थे, लेकिन आज कैलेंडरों में देख लो उनका मुख बंदर जैसा कर दिया है, पीछे पूंछ लगाई गई है। एक भक्त की हंसी उड़ाई है और लोग विश्वास कर लेते हैं कि हाँ हनुमान ऐसे ही होंगे, हो सकता है बंदर ही हो, लेकिन ऐसे नहीं। सदूसरी KABIR साहब जी कहते हैं ये भ्रम है, हनुमान बंदर नहीं थे। बानर कहते हैं वन में रहने वाले नर मनुष्य जंगल में रहते होंगे, ये बात सही है। जंगल में रह, रहने वालों का नाम बानर रख दिया। आज भी कहते हैं जंगली, कहां से आया? जंगल से निकल के। तो जंगल में रहते होंगे, ये तो ठीक बात है, लेकिन हनुमान बंदर हों ऐसी बात नहीं। और लोग कहते हैं कि हमारे पूर्वज बंदर ही थे, पहले बंदर में आए, फिर उसके बाद में उनकी पूंछ गिर गई तो मनुष्य बन गए। ये भौतिक विज्ञान जी चला आ रहा है। यहां पर सदगुरु श्री KABIR साहब जी का कहना है कि बंदर बुद्धि में और मनुष्य बुद्धि में बहुत फर्क है। कहां बंदर और कहां मनुष्य। और जितनों की पूंछ गिरी उतने तो मनुष्य बन गए, और जिनकी पूंछ नहीं गिर पाई वो बंदर के बंदर रह गए। तो ऐसा क्यों हुआ? वो सारे के सारे मनुष्य क्यों नहीं बन पाए?
अभी बंदर देख लो, लाल मुख वाले निरे बंदर हैं, काले मुख वाले बंदर हैं। मथुरा वृंदावन में जाके देखो, बंदर आकर के पैर पकड़ लेते हैं, टोपी ले जाते हैं, और चश्मा तो वहां सुरक्षित है ही नहीं। चश्मा पैर करके यदि गली में निकले वृंदावन में तो पता भी नहीं चलने देगा और बंदर उतार ले जाएगा। एक बार हमारे साथ में पूनम साहब जी थे और वृंदावन में घूम रहे, उनसे कहा गया कि चश्मा को उतार के रख लो, नहीं तो आपकी आंखों पर रहेगा नहीं। उनके नहीं, पकड़ के रखूंगा, कैसे नहीं रहेगा। और बंदर ने पता भी नहीं चल दिया, बिल्कुल ऐसा नहीं लगा कि हाथ भी लगा हो उसका पीछे, और चश्मा ले गया। जब कहा वो चश्मा क्यों निकाले गया, तब वो देखते हैं आंखों पर चश्मा है ही नहीं। बंदर ने चश्मा तोड़ के फेंक दिया, उसको बिस्कुट भी दिए, चने भी दिए, लेकिन चश्मा बचा नहीं। तो उन बंदरों को लोग कहते हैं कि ये हमारे पूर्वज हैं। और छोटे मोटे लोग नहीं कहते, बड़े बड़े पढ़े लिखे। कोई छोटे मोटे कहें तो चलो बात ठीक है, लेकिन बंदर योनि अलग है और मनुष्य योनि अलग है। बंदर में मनुष्य में बहुत फर्क है, क्योंकि पहले के जितनों की पूंछ गिरी उतने तो मनुष्य बन गए और नहीं गिर पाई वो बंदर के बंदर रह गए। तो आज तो वैज्ञानिक बहुत आगे है विज्ञान, उन सब की पूंछ गिरा गिरा के सबको मनुष्य बना दे, लेकिन ऐसा होता नहीं। ये बहुत बड़ी भूल है। और वृक्षों में लोग जीव बताते हैं, ये भूल तो बहुत विशाल है। और शाकाहार और मांसाहार दो पदार्थ बताते हैं, और वृक्षों में जीव कहते हैं। सदूसरी काशी साहब जी कहते हैं कि वृक्षों में जीव नहीं, वृक्ष जड़ हैं। इच्छा क्रिया अवस्था ज्ञान अमरता होए, ये लक्षण जहां पाइए जीव जानिए सोए। पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, ये जड़ है। और जड़ में जो क्रिया हो रही है स्वाभाविक, उसमें न जीव का कुछ लेना देना है, न ईश ब्रह्म परमात्मा का कुछ लेना देना है। ये अनादि है चारों तत्व, और इनके मेल में जो बीजी शक्ति फल फूल रही है, इसमें जीव नहीं।
यदि वृक्षों में जीव है तो फलों में भी जीव हो गया, तो फल का खाना मांस का भक्षण करना हुआ। अभी तक फल में किसी ने जीव सिद्ध नहीं किया। हाँ, अलग से पड़ जाते हैं, फल सड़ गया तो कीड़े पड़ गए, तो अध्यासी जीव अलग से शरीर धारण करते हैं। फल, मेवा, मिष्टान, इनमें दूध, घृत, इन सब में अध्यासी जीव अलग से आता है। अब फल खाने में कौन सा जीव जाता है? जो वृक्षों में जीव मान करके फलों का भक्षण करता है और उसी अध्यास में उसका शरीर छूटता है, तो वहीं वो जाएगा। जहां आशा और तहां वासा, वो फल में ही अपना शरीर धारण करेगा। <coughs> एक बार नारियल का फल मैंने भी फोड़ा था, ऊपर से बहुत अच्छा, नीचे भी अच्छा निकला। जैसे ही फोड़ा तो अंदर कीड़ा निकला। लोगों को भ्रम होता है वो वहां कैसे चला गया। चारों तत्वों से बना हुआ वो फल है और अनंतों परमाणुओं का बिला हुआ है, और उसमें जहां जहां परमाणु है तहां तहां छिद्र है। अध्यासी जीव उस छिद्र में होकर के अंदर चला गया। लोगों को भ्रम हो जाता है, ऐसा कैसे हो गया जी, तो कोई परमात्मा करता होगा। परमात्मा को मिलेगा क्या ऐसा करने से? और परमात्मा ऐसा करेगा तो दोषी कौन ठहराएगा? परमात्मा ही दोषी हो गया, क्योंकि सारा संसार परमात्मा ने बनाया। लोगों का ऐसा भ्रम है, कहना भी है और कहते भी हैं बड़े बड़े ऊंचे मंचों पर बैठ करके कि ये सारा संसार परमात्मा का बनाया हुआ है, ये संसार रूपी फैक्ट्री परमात्मा चला रहा है और ज्ञान केवल परमात्मा के पास है, जीव के पास ज्ञान नहीं है। जीव तो ईश्वर का अंश है, ऐसा लोग कहते हैं। चलो ठीक है, जीव तो ईश्वर का अंश हो गया और परमात्मा सबका मालिक हो गया, तो सबको भजन परमात्मा करना ही चाहिए। जब जिसका पूरा संसार बनाया है, जिसने इतनी मेहनत करी है, परमात्मा कहां से पृथ्वी को लाया होगा? पृथ्वी तो पहले थी नहीं, ये लिखा हुआ है कि पृथ्वी पहले थी ही नहीं और परमात्मा जाने कहां से ले आया।
है? जल भी नहीं था तो जल को भी इकट्ठा कर लिया। अग्नि नहीं थी तो अग्नि को ले आया। वायु नहीं थी, वायु को ले आया। अब कहें इसको रखें किसमें, बड़ी परेशानी आएगी, इतनी चीज ले लेके आया। तो अब रखने के लिए उसने पोल भी बना दीजिए आकाश। अब वो दिखेगी कैसे? अब कोई विशाल देखने के लिए भी तो बनाना चाहिए, तो एक सूर बना दिया उसे सब। ये कल्पना लोगों ने की तो सारा संसार बन के तैयार हो गया और जीव भी बना दिया। और जीव को लेकिन ज्ञान कब देगा परमात्मा, ये बड़ा विचारणीय बात है। जब सारे जीव मिलकर के परमात्मा का भजन करेंगे और तब परमात्मा उसको ज्ञान देगा। और जीव के पास में पहले से ज्ञान तो है ही नहीं, वो तो अज्ञान स्वरूप है, नानत्व है, विकारी है, परिच्छिन्न है, ईश्वर का अंश है। तो अंश के पास में ज्ञान कहां से आया? तो सारे जीव मिलकर के परमात्मा का भजन करें तो जीव को ज्ञान मिले। और जीव के पास ज्ञान है नहीं तो परमात्मा दे कैसे? तो सदगुरु श्री KABIR साहब जी यहां पुकार के समझाते हुए कहते हैं कि ऐसा भ्रम सारे संसार में छाया हुआ है। अब जो भी जीव कर्म करेगा, कि बनाया किसने? परमात्मा ने जीव, और ज्ञान किसने दिया जीव को? परमात्मा ने। अब जीव जो भी कर्म करेगा उसका घाटा और नफा किसको होगा? वो तो परमात्मा को होने वाला है। जिसकी फैक्ट्री हो उसी को तो घाटा नफा लगेगा। अब किसी ने एक करोड़ रुपए लगा के फैक्ट्री खोली और सौ दो सौ उसमें नौकर भी रख दिए, अब उसमें घाटा पड़ा तो जिसने जो फैक्ट्री खोली उसको तो घाटा हुआ, और किसे होगा? तो सारे कर्मों का दंड किसको लगाना चाहिए? जो फैक्ट्री परमात्मा की, सारा संसार परमात्मा ने बनाया है और जीव उसका अंश है। तो जो भी कर्म, जो कर्म का जो दंड है, तो कौन भोगेगा? परमात्मा भोगेगा, जिसकी फैक्ट्री है। जीव तो जैसा परमात्मा कह रहा है तैसा चल रहा है। तो जीव को ज्ञान दिया तो परमात्मा ने दिया, चाहे अच्छा करे चाहे बुरा। आज वर्तमान में जेल बनी हुई है और मुलजिम उस जेल में डाले जा रहे हैं, तो ये तो परमात्मा के नियम का उल्लंघन हो रहा है, क्योंकि दंड देना चाहिए किसको और मिल रहा है किसको।
क्योंकि ऐसा ज्ञानी क्यों दिया? जब सारे संसार का बनाने वाला परमात्मा है और उसने इतने जीव अनगिनत बना डाले, पृथ्वी जलवायु अग्नि जो सब बनाया, सबका हकतारा सबको चलाने वाला, और जो भी कर्म बना तो कर्म का दंड तो उसको भोगना चाहिए परमात्मा को, और भोग रहा है कौन? जीव भोग रहा है। अब यहां सिद्ध हो गया कि मनुष्य के हृदय से उठी हुई कल्पना का नाम ही परमात्मा है, ईश्वर है और कोई नहीं। ये पक्की बात हो गई। अब कोई माने या ना माने, सदगुरु श्री KABIR साहब जी ने किसी की बुराई नहीं की, किसी की निंदा नहीं की, किसी के साथ में छल नहीं किया, किसी के साथ में कपट नहीं किया। राग द्वेष नाम की सदगुरुदेव के अंदर कोई चीज नहीं। छरे फटके शुद्ध साफ पवित्र अखंड बाल ब्रह्मचारी थे बंदी छोड़ सदगुरु श्री KABIR साहब जी। इस अनादिकाल के संसार में ऋषियों की कोई कमी नहीं रही, बहुत हुए। सामवेद का अध्ययन करने वाले, यजुर्वेद का अध्ययन करने वाले, अथर्वण वेद का अध्ययन करने वाले, ऋग्वेद का अध्ययन करने वाले बहुत हुए। उनमें भरनी भी दी बहुत सुंदर ढंग से। चार फल बता दिए, अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष, ये मिलेंगे। जो परमात्मा का भजन करेगा उसे तीन फल तो सहज मिल जाएंगे, अर्थ, धर्म और काम। अब बात रही मोक्ष की, तो वो तो परमात्मा अपने पास रखता है, वो तो परमात्मा के पास जाएगा तब वो फल मिलेगा, पहले नहीं मिल सकता है। जितने भी ईश ब्रह्म परमात्मा को मानने वाले हैं, चार वेद छह सात अठारह प्राणों को मानने वाले हैं, वो यही कहते हैं कि तीन फल तो सहज में मिलते हैं और एक फल परमात्मा के पास में है। और सदगुरु श्री KABIR साहब जी कहते हैं कि परमात्मा ही जब हृदय से उठी हुई कल्पना है तो उसके पास में कौन सा फल हो सकता है? जब अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष ये चार फल बता दिए, इतने से भी इनकी संतुष्टि नहीं हुई, इनकी भूख नहीं बुझी, तो अब, अब मुक्ति होनी चाहिए। और मुक्ति भी कैसी बताई? सदगुरु श्री KABIR साहब ने बताई, वासना को क्षय कर दे तो जीव मुक्त हो जाएगा।
विषय वासना, भरम भूल कल्पना, मोमता आसक्ति, इनको क्षय करे तो जीव मुक्त हो। अब उन लोगों ने कैसी मुक्ति बनाई है? बड़ा विचित्र बात है, सोचनीय। उन्होंने तो सालोक की मुक्ति वो परमात्मा के लोक में जाकर के मिलेगी, और वहां रहते रहते जब परमात्मा खुश हो जाएगा, जब खुश हो जाएगा तो कौन सी मुक्ति देगा? सामीप्य मुक्ति दे देगा, फिर अपने समीप में रख लेगा। और जब समीप में रखते रखते और ज्यादा वो खुश कर देगा तो उसको सारूप्य मुक्ति अपने रूप में ले लेगा। और जब अपने रूप में लेगा और दूसरों को वो खुश कर लेगा, सबको, मैं देवलोकवासियों को, तो फिर परमात्मा उसको दे देगा सायुज्य मुक्ति, अपने में मिला लेगा। ऐसी कल्पनाएं लोगों ने की। तो सदगुरुदेव जी पुकार के समझाते हुए कहते हैं कि जीव किसी में लीन नहीं होता, जीव ज्ञान स्वरूप है। चारों तत्व जड़ हैं, एक तत्व दूसरे तत्व को जान नहीं सकता है, और ये चेतन जीव चारों तत्वों के गुणधर्मों को जानता है और अपने आप को भी जानता है, इसलिए जीव किसी में लीन नहीं होता। और जो चार फल जो बताए हैं ये तो यहीं पर प्राप्त हो जाते हैं, किसी कल्पना करने की जरूरत नहीं। अर्थ यदि कष्ट और करके जो खुटकार बेग नहीं लागे हृदय निबारहु कोहू हो, जो मेहनत करके जो कमाएगा तो अर्थ तो उसके पास रहेगा ही रहेगा। कहा भी है मोटी भाषा में, पहले के लोग कहते थे कि जाने लादी बेशरमाई ताने खाई दूध मलाई, और जाने करी शर्म ताके फूटे करम। जिसने जो शर्म करेगा उसके कर्म फूटते हैं, और जो मेहनत करके कमा लेता है तो बैठ के खा लेता है। तो कमाएगा तो अर्थ तो पास में रह गया, अर्थ और धर्म। और साधु संतों की संगति में बैठेगा और विवेक विचार के शब्द उसके कान में जाएंगे, अंतःकरण में धारण करेगा तो धर्म भी करेगा, और धर्म करेगा और उसके पास में जो पूंजी बचेगी अपना मकान भी बनवाएगा, रथ हाथी घोड़े भी खरीदे। पहले तो ये चाल थी, जितने घोड़े हों इतने हाथी हों, इतनी गाय हों इतना बड़ा। और आजकल तो जिसके पास में चार पहिया, चार छह, दस बीस पचास गाड़ी हो, वो हाथी घोड़ा कितने, आजकल मैं तो नहीं रहा हाथी घोड़ा का। तो उसके पास में जब साधु संत आएंगे और वो साधु संतों के पास जाएगा और सत्संग सुनेगा तो धर्म भी करेगा।
और धर्म करेगा तो उसके पास में पैसा भी रहेगा, क्योंकि साधु संत बेफजूल खर्च नहीं होने देते। वो जहां खर्च की जगह हो वहीं लगाओ, बेमतलब नहीं। तो पैसा रहेगा तो अपना मकान भी बना पाएगा, गाड़ियां भी खरीदेगा, बढ़िया चलेगा। तो अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष। मोक्ष कहते हैं सर्व वासनाओं का खात्मा हो जाना। तो पार ज्ञान होने पर, जड़ चेतन का बोध होने पर यह पूरा पता चल जाता है। <coughs> क्योंकि पार की सदुदय पूरा भेद बता देते हैं कि ये यहां की संपत्ति है और आपको मिली हुई है, ये धरोहर रूप है, इसको यहां की यहीं लगाओ और जहां हो खटपट और वहां से उठ लो झटपट। ये सदगुरु श्री KABIR साहब का बहुत बड़ा अच्छा मंत्र है। KABIR बाणी अटपटी झटपट लखी न जाए, जो जाए झटपट लख ले तो सब खटपट मिट जाए। खटपट है ही नहीं। करोड़ों की संपत्ति हो, अरबों खरबों की संपत्ति हो, आप वहां पर रह रहे हैं तो वहां के नियम का पालन कीजिए, रक्षा कीजिए, संवारिए। और पीठ देते ही फिर कोई पता नहीं, जो भी हो, जो होना है सो होगा। ऐसा जिसका विचार रहता है, ऐसी इसकी भावना रहती है, इस प्रकार से सेवा पथ पर हर समय अरुण रहता है, उसके अंदर वासना नहीं जमती किसी प्रकार से। और जो नेक में फूल जाए, नेक में पिचक जाए। एक बार एक महात्मा जी थे, उनका कमंडल खो गया, बेचारे परेशान हो गए, पूरा दिन उनका खराब हो गया। अब गुरुजी भी थे, गुरुदेव के पास में आए, गुरुदेव से बोले, गुरुजी कि आज तो गजब हो गया। कि क्या हो गया? कि मेरा कमंडल खो गया। कि खो गया? कि हाँ। कि नहीं मिला? कि नहीं मिला। अब करें तो करें क्या, अब लेने जाते हैं तो पैसे खर्च होंगे, और वो भी मिल गया, दो हो गए तो क्या काम के। गुरुजी ने कहा दो हो जाएं या तीन हो जाएं, खो गया उस समय आप खोने में रहो, और मिल गया तो मिलने में रहो, और नहीं है तो लाने में रहो। बस ये अपने मन में से कचरा निकाल दो, जो होता है सो होता है।
तब उनकी बात समझ में आई, महात्मा थे, मान गए सीधे साधे। तो सदगुरुदेव जी पुकार के समझाते हुए कहते हैं कि जहां पर वासना जमती है वो हमको पशु पक्षी उस मजखानी के लिए ले जाती है। जिस प्रकार से लोहा पर जंग जम जाती है और यदि शुरू में ही वो छुड़ा दी जाए तुरंत तो लोहा का कुछ नहीं बिगड़ता है। जब जब जंग आती रहे उसको धोते रहो, छुड़ाते रहो, जंग आती रहे धोते रहो, छुड़ाते रहो, तो छूटती रहेगी। और जरा भी आलस किया, कल छुड़ा लेंगे, यदि कल के लिए यदि डाला तो फिर दो दिन हो जाएंगे, तीन दिन हो जाएंगे, वो जंग इतनी जम जाएगी कि एक दिन उस लोहा में और छिद्र कर देगी, छेद हो जाएगा आर पार। इसी प्रकार से आप रोज कपड़े धोते हैं, नहाते हैं, रोज कपड़े धोते हैं, और एक दिन भी यदि आपने बाल्टी में भिगो के रख दिए तो समझ लो आलस चालू हो गया। आलस्य, प्रमाद, जड़ता, तंद्रा, मूर्ता, मूर्छा और भ्रांति, ये हमारे समय को बर्बाद करते हैं। और हमारे अंदर से ये प्रकट हैं, कहीं अंत से नहीं। आलस कहीं अंतर से नहीं आया, प्रमाद कहीं अंत से नहीं आया, जड़ता अंत से नहीं आई, तंद्रता अंत से नहीं आई, मूर्ता, मूर्छा, भ्रांति ये कहीं अंत से नहीं, ये हमारे ही ओर से हृदय से प्रकट होते हैं। और एक दिन आलस किया तो कल भी हो जाएगा, परसों हो जाएगा। किसी किसी के तो वस्त्र फिर डूबे शाम तक रखे रहते हैं, और जब शाम को सोते हैं ना और तब उठते हैं, अरे भैया क्या हो गया कि मैंने सुबह नहाकर कपड़े भेजे दिए थे, मैं धो ही नहीं पाया। धो क्यों नहीं पाया? आलस किया। इसलिए कहा आलस नींद किसाने खोवे और चोरे खोवे खांसी, और टका ब्याज बैरागिए खोवे राणे खोवे हांसी। सदगुरुदेव जी पुकार के समझाते हुए कहते हैं, इसलिए साधु संतों को, किसान को, मेहनत वाले मनुष्य को कभी आलस नहीं करना चाहिए। तो ये सारा संसार अनादि है, इसका बनाने वाला कोई नहीं। निर्णय करके जान ले यह जगत अनादि है, और उत्पत्ति परलय कहें लोग मिथ्या बकवादी है। सदूसरी KABIR साहब जी का ये निर्णय है, निर्णय करके जान लो ये जगत अनादि है। उत्पत्ति परलय कहें लोग मिथ्या बकवादी है। अनादि का कोई कर्ता नहीं होता। पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि, ये चारों तत्व अनादि हैं। पोल, खगोल, आकाश, ये अणु परमाणु रहित आने जाने की जगह है। इन सबको जानने वाला जनैया ये चेतन जीव है जी, जब जब कर्म बंधन में फंसता है अपने आप को भूल जाता है, और कर्म बंधन में फंस करके पशु पक्षी उसमें खानी मनुष्य इन्हीं खानियों में घूमता रहता है। यह मनुष्य कर्म भूमिका है और भोग भूमिका भी है, दोनों है। यदि विवेक विचार जागृत हो गया तो तो मनुष्य है, और विवेक विचार जागृत नहीं हो पाया तो ये पशु है। क्यों? यहीं पर संस्कार बनते हैं, यहीं पर आगामी जाने के लिए यहीं से यात्रा होती है शुरू, पशु पक्षी उसमें खाने के लिए। और मनुष्य खाने में फिर आ जाता है। जैसे गाड़ी में तेल जब निमटता है तो पेट्रोल पंप पे लाने पे वो रिजर्व में बचता है। तो सदगुरुदेव जी यहां पुकार के समझाते हुए कहते हैं कि हे भाई ज्ञानी हो, चार वेद छह सात अठारह पुराणों के ज्ञाता हो, ये चेतन जीव अजर अमर अखंड है और आप अपने ही हृदय से उठी हुई कल्पना में स्वयं भूल गए, तो आपको जगाएगा कौन? और सबने कहा है कि जो परमात्मा है वो निर्गुण है, निराकार है, अगम है, अपार है, चित्त मन बुद्धि वाणी से परे है, जीव की वहां तक पहुंच है ही नहीं। तो सदगुरुदेव कहते हैं कि हे भाई ज्ञानियों विद्वानों, ये बताओ तो आप जो समय बर्बाद कर रहे हो, जो भजन पर बैठे हुए हो, नाम जपते हो, और परमात्मा के पास तक तो आपका शब्द पहुंचेगा ही नहीं, क्योंकि वो तो निर्गुण निराकार है, आपकी पहुंच वहां तक नहीं, तो ये समय बर्बाद क्यों कर रहे हो? सदगुरुदेव को कहना पड़ा कि जान बूझ जो कपट कर तु है ते असमंदन कोई, कहीं KABIR ते मूड़ को भला कौन विधि होई। जब हमको मालूम है कि परमात्मा चित्त से, मन से, बुद्धि वाणी से परे है, उसका रंग रूप कुछ भी नहीं है, फिर भी लोग क्या कहते हैं, देखो कैसी बात, बड़ा हंसी मोहे आवे हंसी। इनकी बातों को सुनकर के बहुत हंसी आती है। क्या कहते हैं कि परमात्मा बिना नेत्रों के देखता है, नेत्र नहीं और देखता है, बड़ा गजब की बात है। और बिना कानों के शब्द सुन लेता है, और बिना नासिका के सबको सूंघ लेता है, और बिना जिह्वा के सबको चख लेता है, तो कुछ भी कर सकता है। वो दिखेगा तो है नहीं, चोरी भी कर सकता है, हिंसा कर सकता है, व्यभिचार कर सकता है, ईर्ष्या क्रोध मान छल गाली निंदा झूठ, जो पकड़ में आएगा नहीं, और मनुष्य करेगा तो पकड़ में आ जाएगा। तो सदगुरुदेव जी पुकार के समझाते हुए कहते हैं कि इस कल्पना को अपने अंदर से दूर करें। आज वर्तमान में पारखी संत हैं, पारखी संतों की शरण में लगें, जड़ चेतन के भेद को अच्छे प्रकार से जानें, अष्ट महासद्गुणों को अपने जीवन में उतारें और दस दोषों को समझें और समझ करके एक एक करके अपने हृदय से हटाते जाएं और विवेकी पारखी संतों की शरण में आकर के जहाँ जहाँ भूल हो उनसे भूल का समाधान करवाते जाएं। बस इन्हीं वचनों के साथ में मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। बोलिए श्री सदगुरुदेव की जय। साहेब बंदी साहेब।
साहब को कब बुलाएंगे?
हाँ?
साहब को कब बुलाएंगे?
तो ये तो बोल तो रहे कि साहब को बुलाओ करके।
नहीं तो साहब जितना देर बोलेंगे उसी के अनुसार बुलाएं। पाँच बजे तक चलना है।
हाँ हाँ
लो पाँच बजे तक चला।
हाँ
साहब के अनुसार जितना देर साहब बोलेंगे उसी को अनुसार बुलाओ।
तो अब कौन भजन गाएंगे? दे दो ना उनको भजन करो उनको,
हाँ, तो आप बोले कुछ क्या करें
नहीं साहब की कितना देर बोलेंगे साहब जी उसके अनुसार बुलाना।
दो ना उनको भजन गा,
आप देखो दस बीस कितना बोलते हो तो साहब के ऊपर है।
हाँ तो साहब से
हाँ तो लाएं।
आधा आधा घंटा बोले, एक घंटा बोले,
हाँ तो चलिए।
मैं जाऊँ
हाँ तो और कौन?
तब तक भजन का।
भजन दे दो उनको।
प्रेम से बोलो श्री सदगुरुदेव की जय। ध्यानमूलं गुरुर्मूर्ति पूजामूलं गुरुपदम मंत्रमूलं गुरुर्वाक्यं मोक्षमूलं गुरुकृपा। साहेब सत्य KABIR गुरु ज्ञानिन में सिरताज, काशीदास बंदत चरण ज्ञान पुष्टि के काज। पूज्य आचार्य देव जी, मुद मंगलमय संत समाज, भक्त प्रेमी सज्जनों, भक्ति और शक्ति की स्रोत माता एवं बहनों, मुझे साहिब जी का आदेश हुआ पद है। गुरु संत अपने आते हैं तो बड़ी खुशी होना चाहिए, उसी पे एक पद है। आवो आवो न गुरु जी मेरे द्वार, सजाई मैंने आंगनिया। आवो आवो न गुरु जी मेरे द्वार, सजाई मैंने आंगनिया। घर आंगन की करी सफाई, सुंदर साज सजाया। तेरे दर्शन की अभिलाषा मन में राज समाया। दर्शन देवो न दयालु सरकार, सजाई मैंने आंगनिया। दर्शन देवो न दयालु सरकार, सजाई मैंने आंगनिया। आवो आवो न गुरु जी मेरे द्वार, सजाई मैंने आंगनिया। कब से आशा लगी थी मन में आकर आज पुराई। कब से आशा लगी थी आकर आज पुराई। दर्शन देवो न दयालु सरकार, सजाई मैंने आंगनिया। आवो आवो न गुरु जी मेरे द्वार, सजाई मैंने आंगनिया। जन्म जन्म की भूल मिटाई, ज्ञान दियो अनमोल। जन्म जन्म की भूल मिटाई, ज्ञान दियो अनमोल। सत्य स्वरूप लखायो उर में दियो खजानो खोल। तूने तारा सकल संसार, सजाई मैंने आंगनिया। आवो आवो न गुरु जी मेरे द्वार, सजाई मैंने आंगनिया। गुरु की महिमा सब कोई गावे, ऋषि मुनि वेद पुराण। गुरु की महिमा सब कोई गावे, ऋषि मुनि वेद पुराण। धन्य धन्य है चेतन प्रभु जी तुमसे मेरी शान। प्रभाकर भूलो ना कभी उपकार, सजाई मैंने आंगनिया। आवो आवो न गुरु जी मेरे द्वार, सजाई मैंने आंगनिया। आवो आवो न गुरु जी मेरे द्वार, सजाई मैंने आंगनिया, सजाई मैंने आंगनिया। बोलिए श्री सतगुरुदेव की जय, संत समाज की जय, भक्त समाज की जय। क्या, क्या हुआ गुरुदेव?
साहब जी बोलेंगे तब आएंगे, साहब बता दीजिए।
तो फिर कौन है इनके?
गुरुदेव साहब बोलेंगे।
हाँ ठीक।
हाँ।
गुरु भक्ति है मन दुख हर, यही हेतु मैं भक्ति करूं। दय दान वह गुरु बुद्धि सरधा, शत प्रेम दे माने हरो। साहस सहन अरु नेम दो, नहीं देह सुख आशा धरो। पद बंदी बिनवो जोरी कर, गुरु काज यह पूरा करो। पद बंदी बिनवो जोरी कर, गुरु काज यह पूरा करो। ध्यान मूलम गुरुर्मूर्ति, पूजा मूलम गुरुपदम, मंत्र मूलम गुरुर्वाक्यम, मोक्ष मूलम गुरुकृपा। गुरुर्देवो गुरुर्धर्मो गुरुर्निष्ठा परम तपः। गुरु परतरम नास्ति नास्ति तत्त्वं गुरु परम। बोलिए सतगुरुदेव की जय, सदगुरु KABIR साहिब की जय।
परम पूज्य प्रातः स्मरणीय सदगुरु KABIR देव, आज वर्तमान हमारे मार्गदर्शक परम पूज्य श्री साहेब जी, मंचासीन सभी संत गुरुजन, उपस्थित निर्क्षीर विवेकी बंधुओं, श्रद्धामती देवियों, बड़ी हर्ष की बात है। आज हम सब के लिए अंधकार भगाने के लिए सूर्य उदय हो चुका है। यदि हम आँख खोलें और हृदय से श्रद्धा भक्ति और प्रेम के साथ सत्संग के सहारा लें, गुरुजनों के सहारा लें, तो अनादिकाल के घोर अंधकार है वह प्रकाश में बदल जाएगा। समय आया है। हम सब अनादिकाल से थोड़ा नहीं असंख्य दुख भोगते आए हैं। महात्मा बुद्ध जी ने कहा है, भिक्षुओं, इस सातों समुद्र में जो जल दिखाई देता है वह जल तुम्हारे आँखों के आंसू से कम है। समुद्र के जल को माप करके बता देगा वैज्ञानिक, लेकिन अनादिकाल के संसार में जो तुम आंसू बहाया है उसे कोई माप नहीं सकता है। और कब कब आंसू बहाया है, प्रिय के मिलन में और अप्रिय के संजोग में, प्रिय के वियोग और अप्रिय के संजोग में इतना आंसू बहा चुका है जिसका था नहीं है। इसलिए सदगुरु KABIR कहते हैं, बहुत दुख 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 की खानी। संसार बहुत दुख से भरा हुआ है। और दुख के कारण क्या है? कारण है हम सब अबोधी जीव केवल एक पक्ष को लेकर के चल रहे हैं। एक काया, ये काया है पांच तत्वों का पिंजड़ा है, पांच तत्व का पोतरा, मानुष धरिया नाव, एक कला के भी छुरे विकल होत सब ठाव।
पांच तत्व का पुतला यह मनुष्य शरीर मिला, लेकिन इस मनुष्य शरीर को पा करके जैसे पशु है अपने तन के रक्षा के लिए छाजन, भोजन, भय, मैथुन, निद्रा और मोह, ये खट कर्म में जीवन जीता है। इतना ही हम मनुष्य होकर के केवल शरीर के रक्षा के लिए क्या चाहिए? रोटी, धोती और छाया चाहिए। रोटी, धोती, छाया के लिए चौबीसों घंटा हम मेहनत करते हैं। कौन से मेहनत? खेती, नौकरी और व्यापार, जिससे धन मिलता है और धन से अपना रक्षा, परिवार और समाज के रक्षा होता है। रक्षा करते हुए उत्तम खानी मनुष्य जीवन है। केवल शरीर के पीछे, परिवार के पीछे ही जीवन को खो दिया, अपने को जाना नहीं, तो केवल पांच तत्वों का ही पिंजड़ा बना। पांच तत्व के पंच विषय हैं, मिट्टी, पानी, आग, हवा और आकाश भी कहा गया है। क्षिति जल पावक गगन समीरा, पंच रचित यह अधम शरीरा। लेकिन पांच तत्वों का पंच विषय है। पंच विषयों के जानकारी के लिए हमारे पास पांच साधन हैं और पांच कर्मेंद्रियां हैं। पांचों विषय के लिए शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, ये पांच तत्वों का है। जानकारी के लिए शब्द, स्पर्श, रूप, रस जो गंध है, हमारे पास ज्ञानेंद्रियां हैं। आँख, कान, नासिका, जीभ और त्वचा, ये पांच तत्वों के जानकारी के लिए पंच विषय जो है पांच तत्वों का है। हमारे पास उसके जानकारी के लिए पांच कर्म ज्ञान इंद्रियां हैं और उस ज्ञान को कर्म के रूप में प्रेरित करने वाला पांच कर्म इंद्रियां भी हैं। साथ साथ चतुष्टय अंतःकरण है। चतुष्टय अंतःकरण की सत्ता से ये आत्मा है, पांच पांचों विषय का भोग करता है, जिसके कारण से बहुत दुख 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 की खानी।
बहुत दुख और दुख का ही खदान में पड़ा हुआ है। इन दुखों से कैसे बचोगे? ये जीवन चल रहा है तो केवल शरीर के बल पर नहीं है। शरीर है, लेकिन इस शरीर में जो जीवन काल है, आत्मा है, जीव चेतन है, तभी तक। तब बचियो जब राम ही जानी। राम को जानोगे, अपने को जानोगे, तभी दुखों से बचोगे। और राम को जाने कैसे? और जान करके मैं आत्मा हूँ, मैं जीव चेतन हूँ, ये राम को जानना नहीं है। पांचों विषय से ऊपर जब तक से नहीं उठेंगे, और जैसे सदगुरु श्री रामराज साहेब ने पंच ग्रंथी में महान ग्रंथ है, उसमें बताया है कि ये जीवन है जो मिला है केवल पांच तत्वों का शरीर से ही चल नहीं रहा है। सुख दुख का कारण क्या है, दुख के कारण क्या है और सुख के कारण क्या है? तो दुख के कारण है केवल पांचों विषय में हम जीवन को जीते हैं, खोते हैं, ये दुख के कारण है। क्योंकि ये हम इतने ही जान चुके हैं पांचों विषय से पंच शरीर तक ही और पांचों विषय के भोग तक ही, लेकिन आत्मा को जाना नहीं। आत्मा को हम तभी जानेंगे। सदगुरु श्री रामराज साहब कहते हैं कि दया क्षमा सत धीर विचारा, पांच तत्व हंसा के सारा। हंस ये आत्मा है, जीव चेतन है, रमैया राम है, वो हंस है, उसका भी पांच तत्व है। और दया क्षमा सत्य धैर्य और विचार, इसको हम जीवन में धारण नहीं करेंगे, जीवन में हम जिएंगे नहीं दया क्षमा सत्य धीर विचार पूर्वक। केवल पांच ज्ञानेंद्रियों के पांच कर्म हैं, कर्मेंद्रियों के चतुष्ट अंतर के अनुसार से पांचों विषय का हम भोग करते रहेंगे और साथ साथ प्राणी पदार्थों में दुख सुख का अनुभव करते रहेंगे, तब तक दुख से मुक्ति नहीं मिलेगी। दुख से मुक्ति का एक ही मार्ग है कि हंस का पांच तत्व है, उसके अनुसार भी जीवन जियो। हम कब जीवन जीते हैं? हंस के अनुसार से कभी नहीं। चौबीसों घंटा हमारा समय निकल रहा है केवल रोटी कपड़ा मकान के पीछे ही चिंतन। क्या कैसे मिलेगा रोटी? प्राणी और पदार्थों का, परिवार का, शरीर का, घर का कैसे हो गए व्यवस्था? केवल इसी के पीछे हमारा जिंदगी।
पूरा समाप्त हो चुके, आज बुढ़ापा आ गया है, लेकिन अपने लिए कभी भी समय नहीं निकाला, अपने को जाना नहीं, अपने को लिए कभी भी कुछ भी नहीं सोचा। जब तक से नहीं सोचेंगे, चिंतन नहीं करेंगे, तब तक से दुख से मुक्त नहीं हो सकती हैं। इसलिए सदगुरु KABIR कहते हैं, ए जीरा तय अपने दुख ही संहार, जही दुख व्यापी रहा संसार, माया मोह बंधा सब लोई, अल्प लाभ मोल गौ खोई। हम जिसके पीछे लेके केवल अल्प लाभ है, जैसे तलवार है, तलवार में इतना धार है, जरा सा धार को छुओगे उंगली कट जाएगी। उस तलवार के धार में मधुरस अच्छी तरह से लपेट दिया गया है। कहा कि इसको चाट लो, जो भी चाटेगा मधुरस की आसक्ति में बहुत अच्छा लगेगा। आसक्त है मधुरस खाने का। जब तलवार में तलवार को चाटेगा, साथ साथ जीभ कट जाएगी। जैसे जीभ कटेगी, अथाह दुख जीवन भर भोगना पड़ेगा। तलवार के धार में मधु लपेटी जाए, कांटे से चाटे से थोड़ा सुख है, कटे अधिक दुख पाए, जीवन भर दुख मिलेगा। उसी प्रकार के संसार के प्राणी और पदार्थों में पांचों विषय में जो सुख है बस अल्प है, सुख थोड़ा है, क्षणिक है। माया मोह में, प्राणी में, धन जन में, पांचों विषय में जो सुख माना गया है वह बस इतना ही है। यदि हमें दुखों से मुक्त होना है तो समय जिंदगी मिली ही उसका आधा से ज़्यादा समय केवल अपने आत्मा के कल्याण में खोना चाहिए। param pujya gurudev जी विराजमान हो रहे हैं, आप सब अपने जगह पर खड़े हो जाएं।
बोलिए श्री सदगुरुदेव की जय, सदगुरु श्री KABIR साहेब की जय, बोलिए वर्तमान आचार्य गुरुदेव की जय।
साहे बंदगी साहे बंदगी साहे बंदगी। बोलिए सदगुरुदेव की जय।
जो सज्जन बाहर बैठे हैं, गुरुदेव का सानिध्य लाभ आमने सामने बैठ जाएं। यहाँ पर ऊपर में आसन लगा हुआ है, ठंडी भी नहीं है, गर्मी भी है, तो ज़्यादा लाभ होगा आमने सामने का। जो बैठ नहीं सकते हैं, वृद्ध जन है, उसके लिए कुर्सी है, कुर्सी में बैठे, बाकी सब लोग ऊपर आ जाएं। वृद्ध जनों के लिए कुर्सी है। बोलिए सदगुरुदेव की जय। अभी हम दुखों से कैसे छूटें, दुख मुक्ति का उपाय कोई बिरले ही सोच पाता है। आपके क्षेत्र आरंग ब्लॉक में मजबूत यह वृक्ष का लगाने वाला भक्तवर श्री विशुआ राम जी ने यह अपना मुख्य हृदय स्थल जमीन में आश्रम का निर्माण किए। क्यों किए? उसके पास प्राणी और पदार्थ की कमी नहीं थी। यदि सुख मिलता उसे तो सुख उन्होंने ढूंढा। गुरुजनों के सहारा ही सुख का केंद्र है और गुरुजन समय समय से मिलते हैं, तो आश्रम बना देने से ऐसे संत भी आएंगे जिनके दर्शन, जिनके वाणी, जिनके सानिध्य में जाकर के हम सदा के लिए दुख मुक्त हो सकते हैं। यदि हम नहीं होते हैं तो कोई बात नहीं, हमको भी भक्ति बीज मिलेगा, लेकिन हमारे इस वृक्ष के नीचे पता नहीं कितने दूर दूर से पक्षी भी आएंगे, बसेर करेंगे इस वृक्ष के नीचे, और उस फल को रसस्वादन करने के लिए कितने भक्तजन भी आएंगे, सुख पक्षी भी आएंगे। ऐसे सोच करके निर्माण हुआ। आज आपके गांव में KABIR आश्रम में बुरहानपुर KABIR निर्णय मंदिर के वर्तमान आचार्य सदगुरु श्री महान साहब जी हम सब के बीच उपस्थित हैं। उनके गहन गंभीर वाणी हम सब श्रवण करें और अपने जीवन को सफल बनाएं। एक बार अवसर मिला है, जो समय आज मिला है, कल पूज्य श्री साहेब जी का आपके आश्रम में पदार्पण हुआ, कल और रहेंगे, कल और सत्संग होगा, परसों भोजन करके ही यहाँ से प्रस्थान करेंगे, परसों भी लाभ मिलेगा, विदाई का समय परसों होगा। तो इस प्रकार से आप सब आज तो लाभ लें और अपने ज़िंदगी को बदलने की कोशिश करें। केवल इस शरीर के पांच विषय ही के पीछे न चलें, आत्मा के भी पांच तत्व है, उनके अनुसार जीवन जीने के लिए पूज्य श्री से आप अमृतवाणी सुन करके अपने भविष्य उज्जवल करें। बोलिए सदगुरुदेव की जय। इसको नीचे कर दें प्रसाद।
हर व्यक्ति सुख की कामना रखता है, सुख चाहता है, दुख नहीं चाहता है। पर जिसको हम सुख कहते हैं वह भी कालांतर में दुख में परिवर्तित हो जाता है। हमको सुख दुख का पता नहीं है, इसलिए हम दुखी होते हैं। जो सुख दुख में बदल जाता हो वो सुख नहीं है। संसार को हम देखते हैं, संसार को हम प्राप्त करना चाहते हैं, और संसार हमको कभी भी प्राप्त नहीं होगा। संसार हमको कभी भी प्राप्त नहीं हो सकता है, क्योंकि संसार से हमको न जातीय एकता है न स्वरूप की एकता है। जिससे जातीय स्वरूप की एकता नहीं हो वो हमको कभी भी प्राप्त नहीं हो सकती है। संसार की प्रतीति होती है, प्राप्ति नहीं होती है। संसार हमको दिखाई देता है सब कुछ। इस प्रकार से आपने देखा होगा टीवी में नाना प्रकार के फल दिखाई दे रहे हैं, यानी क्या-क्या चीज़ दिखाई देती है, वो वो खाली देखने मात्र के लिए है, आपको प्राप्त नहीं हो सकती। इसी प्रकार से संसार जो दिखाई दे रहा है वो आपको प्राप्त नहीं होगा, शरीर को प्राप्त होगा, और शरीर आपका स्वरूप नहीं है। बस यही दुख का कारण है, इसी का नाम अज्ञानता है। संतजन उसी का बोध कराते हैं कि जिसकी तुम कामना करते हो, जिसकी तुम चाहना करते हो, वो तुम्हारे को कभी प्राप्त नहीं होगा। जब ये बोध हो जाता है तो वो निश्चिंत, यही ज्ञान है कि संसार की, क्योंकि संसार की होती है हमको इच्छा वासना चाहना होती है संसार की, मोह ममता आसक्ति भी संसार की होती है, पर बात यह कि ये होती है अज्ञानवश। जब विवेकी साधक को ये चीज़ मालूम पड़ जाएगी कि ये हमको प्राप्त होने वाली चीज़ नहीं है, तो इनकी आशा छोड़ देगा। आशा को छोड़ के इनसे निराश हो जाएगा। जिस चीज़ की आशा ना हो उससे विवेकवान पुरुष निराश हो जाते हैं, सभी प्रकार की उसकी चाहना का त्याग कर देते हैं, वो अपने आप में ही शांत हो जाते हैं। क्योंकि इंद्रिय गोचर जो भी वस्तुएं हैं वो आपको कभी भी प्राप्त नहीं होंगी, शरीर की वस्तु शरीर को प्राप्त होंगे। तो इस प्रकार से हमको चाहिए कि जितनी भी इच्छा वासना चाहना है हमसे भिन्न की है, आपसे भिन्न आपको कुछ भी प्राप्त होने वाला नहीं है। और जो प्राप्त होने वाला जो आपको पहले से प्राप्त है, जो प्राप्त हो सकता है वो आपको पहले से ही प्राप्त है, पर उसका हमको पता नहीं है। हम संसार जो दिखाई दे रहा है बस इसको चाहते कि हमको प्राप्त हो जाए, वो कभी प्राप्त होगा नहीं, इसीलिए व्यक्ति दुखी है। तो संतों के पास जाता है, संत महात्मा ये बताते हैं कि भाई आप जो प्राप्त करना चाहते हैं वो आपको पहले से प्राप्त है, इसलिए उसमें संतोष कीजिए। और जो अपने से भिन्न आप कुछ और प्राप्त करना चाहते हैं वो कभी भी प्राप्त नहीं होगा, इसलिए उससे आप विराम हो जाइए, उससे विराम ले लीजिए। इसका नाम है वैराग्य। क्योंकि राग के द्वारा हम दुखी हैं, सभी व्यक्ति राग के द्वारा ही दुखी होता है। राग का त्याग करके हम वैराग को यदि धारण कर लें, सबकी इच्छा वासना चाहना का त्याग कर दें, हम सदैव सुखी होंगे। तो मानसिक और भौतिक दोनों प्रकार से हम दुखी हैं। मानसिक रूप से हम दुखी हैं तो मन के अंदर नाना प्रकार की हमने कल्पनाएं कर रखी हैं, ईश्वर ब्रह्म परमात्मा देवी देवताओं का भूत लगा रखा है, ये हमको प्राप्त होंगे कभी हमको सुख पहुंचाएंगे, वो मिथ्या है, झूठ है। झूठ का हमने सत्य समझ लिया है। जो संसार दिखाई देता है ये भी हमको कभी सुख नहीं पहुंचा सकता। जो चीज आप सुख समझते हैं वो सुख आपको कभी नहीं मिलेगा। इसलिए सुख की कामना का त्याग कर दें। सुख की कामना का त्याग करने से आप सुखी हो सकते हैं, क्योंकि सुख संसार का शरीर को मिलेगा, आपको नहीं मिल सकता। जो चीज आपको नहीं मिल सकती वो आपके तो बाहर से आपको न सुख मिल सकता है न दुख। आप सुख और दुख दोनों की जनैया हैं। सुख को भी जानते हैं, दुख को भी जानते हैं, पर दोनों को जानने वाला दोनों से अलग होता है। आप सुख से भी अलग हैं, दुख से भी अलग हैं। सुख की प्रतीति करते हैं, दुख की भी प्रतीति करते हैं, पर ये आपका स्वरूप नहीं है। और जो आपका स्वरूप नहीं हो वो आपको कभी भी प्राप्त नहीं होगा। जो कभी भी प्राप्त ना हो सके उससे वैराग्य लेने में ही भला है, उससे उपराम हो जाने में अच्छा है। तो हमारी जब उससे उपराम हो जाते हैं, इच्छा वासना चाहना हमारी सब खत्म हो जाती है, सभी वासनाओं का अंत होकर के हम अपने आप में ही शांत रहते हैं। वही परम शांति, और वो ही आपको मिल सकता है। जो चीज़ प्राप्त नहीं हो सकती वो उसकी आशा का त्याग कर देना चाहिए। जो कभी प्राप्त नहीं हो, संसार कभी प्राप्त नहीं होगा, इसलिए उसकी आशा का त्याग कर देना चाहिए। उसको ही संतों ने वैराग कहा है, और बिना वैराग्य के कोई सुखी नहीं हो सकता है। इसलिए संत महात्मा वैराग का उपदेश देते हैं। संसार का राग त्याग करके वैराग को ग्रहण करके हम सदैव अपने आप में, वही अपना घर है, उस अपने आप में स्थित होकर के हम सदैव स्वतंत्रता स्वाधीनता प्राप्त करें। स्वतंत्रता स्वाधीनता क्या है? सभी प्रकार की इच्छा वासना चाहनाओं से रहित हो जाएं, संसार की गुलामी से रहित हो जाएं, ये स्वतंत्रता है। मानसिक और भौतिक दोनों प्रकार से स्वतंत्रता प्राप्त करके आप सदैव सुखी हो सकते हैं, पर वो हम नहीं कर पाते, इसलिए हम सदैव दुखी हैं। और उस दुख का त्याग करने के लिए हमको स्वतंत्र होना ही चाहिए। तो ऐसा संत महात्मा उपदेश देते हैं। वही मैं संतों की कही हुई बात कोई मैं कह रहा हूँ। बोलिए श्री सदगुरुदेव की जय।